नमस्कार दोस्तों, मैं आद्या आपकी मेंटोर और गाइड आप सभी का स्वागत करती हूँ CivilsDaily के इस खास programme में, जहां हम कवर करने जा रहे हैं very important news articles of The Hindu. इस programme के तहत हमारी पूरी कोशिश रहेगी कि आप तक हम सिर्फ उन मुद्दों को ही पहुंचाएं जो आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से बेहद इंपॉर्टेंट हैं। अपनी प्रिपरेशन को और कॉम्पैक्ट और पावरफुल शेप देने के लिए जुड़िए हमारे साथ CDyoutube rituals पर, जिसके तहत हम आपकी तैयारी Prelims, मेंस और इंटरव्यू तीनों ही लेवल पर करवाएंगे with our senior and experience mentors. Prelims level पर जहां हम आपको डेली एमसीक्यूज देंगे with its strategy and explanation, जिसमें हम आपको बताएंगे कि कैसे आपको क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है। वहीं मेंस और Prelims अगर दोनों को हम साथ लेकर चलेंगे तो आपको daily specific current affair analysis मिलेगा, एडिटोरियल एंड ओपेड एनालिसिस मिलेगा और इसके साथ साथ एक एक्सप्लेनर भी मिलेगा जिसमें आपको पर्टिकुलर टॉपिक के लिए इंसाइट और एनालिसिस दी गई होगी। अब वो टॉपिक आपका स्टैटिक पोर्शन से भी हो सकता है और करंट पोर्शन से भी हो सकता है। इसी के साथ साथ Prelims, मेंस और इंटरव्यू तीनों में ही एक दृढ़ता लाने के लिए हम आपके लिए वीकली वेबिनार्स लेकर आ रहे हैं विद our UPSC CSC toppers, जिसमें आपको टॉपर्स की स्ट्रैटेजीज क्या हैं, उनके तरीके क्या थे, उन्होंने कौन-कौन सी बुक्स पढ़ी, कैसे उन्होंने नोट्स बनाए, ये सब बातें पता चलेंगी। तो चलिए आइए इसी के साथ शुरू करते हैं खबरों का सिलसिला। देखते हैं आज की सबसे पहली न्यूज़ क्या है। तो जो हमारा सबसे पहला आर्टिकल है उसकी हमारी हेडिंग है that India US commit to linking economies across sectors. कल भी इस न्यूज़ से रिलेटेड टॉपिक जो न्यूज़पेपर में देखा गया था, कैथरीन ताई के बारे में कल हमने जाना था। एक विजिट पर वो आई हुई थी, दो दिन का उनका विजिट था, उस पर उन्होंने कुछ बातें कही थी। उसी के सिलसिले में ये आज की न्यूज़ जो है उसके कॉन्टिन्यूएंस में हम कह सकते हैं कि ये न्यूज़ है जिसमें बात की गई है अगेन इंडिया एंड यूएस के बाइलेटरल ट्रेड रिलेशनशिप को लेकर के। दोनों ही देशों ने बहुत उम्मीद जताई है और बहुत सारे पॉलिसीज़ लाने की ठानी है जिसके तहत हमारे ट्रेड रिलेशंस जो हैं इंडिया और यूएस के बीच के वो अच्छे हो सकें। कल एक बैरियर की हमने बात की थी जिस बैरियर की वजह से इंडिया यूएस दोनों को ही नुकसान हो रहा है, and that is tariff, right. So basically क्या हुआ कि टैरिफ रेट्स जो हैं, जो टैरिफ की uh, हम कह सकते हैं कि जो टैरिफ के मापदंड हैं उनकी वजह से कहीं ना कहीं इंडिया और यूएस दोनों को ही फाइनेंशियल लॉसेस जो हैं वो उनको uh, झेलने पड़ रहे हैं। तो उसके रिगार्डिंग भी यहाँ पर बात हुई है। चलिए आइए देखते हैं कि क्या बातें हुई इस पूरे आर्टिकल में, क्या बातें की गई हैं।
तो सबसे पहले हम देख सकते हैं जो यहाँ मैंने पार्ट हाईलाइट किया है, आपको कोई ज़रूरत नहीं है पूरा आर्टिकल पढ़ने की, आप सिर्फ हाईलाइटेड पार्ट से भी काम चला सकते हैं आराम से, अदरवाइज तो मैं आपको समझा ही रही हूँ। So US and India both have integrating their economies across sectors. Why? To harness the untapped potential of the bilateral relationship. जो फायदा अभी तक वो नहीं उठा सके हैं दोनों ही देशों में, जिन वजह से कुछ कुछ प्रॉब्लम्स आती रही हैं, उन उस गैप को मेंटेन करने की बात की गई है यहाँ पर इस फोरम में, ठीक है। और जो ये फोरम था हमारा बेसिकली कैथरीन ताई के आने के बाद जो ये फोरम की जिसकी संगोष्ठी हुई थी, जिसको ऑर्गेनाइज किया गया था, उसमें बात भी यही हुई है that it will resolve the economy ties. Ties का मतलब है जो एक प्रॉब्लम है, जो एक कहीं ना कहीं जो बंधन है, उसको सॉल्व करना करने की बात यहाँ पर की जा रही है between the two countries to the next high level. और एक बहुत ज़्यादा पोटेंशियल, ग्रोथ पोटेंशियल जो है यहाँ पर देखा जा रहा है जो हो सकता है। मोटा मोटी अगर हम देखें तो इस पूरे आर्टिकल में जो सबसे इंपॉर्टेंट इशू है वो है हमारा जीएसपी बेनिफिट का। ये आपका एक्चुअली जीएस पेपर टू का एक टॉपिक है, ठीक है। जीएसपी सबसे पहले समझते हैं जीएसपी होता क्या है। तो जीएसपी का मतलब है जनरलाइज्ड सिस्टम ऑफ प्रेफरेंसेस। जी हाँ, ये दो देशों के बीच में होता है जिनके साथ जो कंट्रीज हैं वो एक्सपोर्ट इंपोर्ट का काम करती हैं, ठीक है। तो इंडिया के जो जीएसपी है इंडिया का, वो और भी देशों के साथ है, यूएस के साथ भी था। आइए देखते हैं इसके पीछे की स्टोरी क्या है। सो, सबसे पहले समझते हैं जीएसपी क्या है। So GSP is the largest and oldest US trade preference programme, okay, and it has been established by the Act of 1974। 1974 की ट्रेड एक्ट के तहत जीएसपी को स्थापित किया गया था। अब ये कहाँ अडॉप्ट हुआ? तो ये अडॉप्ट हुआ था हमारा अंकटैड में, यानी कि United Nations Conference on Trade and Development के अंतर्गत इसको अडॉप्ट किया गया था। कब? न्यू दिल्ली में 1968 में। ये डेट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको प्लीज़ देख लीजिएगा क्योंकि स्टेटमेंट में यूपीएससी अक्सर ये क्वेश्चंस जो है Prelims लेवल पर पूछ देता है और उसमें हम गड़बड़ हो जाते हैं, ठीक है। एंड इसका फाइनली इंस्टीट्यूट जो इसको जो इंस्टीट्यूट इंस्टीट्यूट किया गया वो हुआ था 1971 में। जो नेक्स्ट पॉइंट हमारा है वो कहता है कि जो ये जीएसपी है, आखिर कोई भी चीज़ अगर हम ला रहे हैं, जैसे जीएसटी आया या इनकम टैक्स आया या जीएसपी आया या ट्रेड बैरियर्स हुए या ट्रेड बैरियर्स को लेकर के कोई अग्रीमेंट आया, तो वो क्यों आया, उसका मुद्दा क्या था, उसका ऑब्जेक्टिव क्या था, उसका एक एम होगा, वो क्या है। तो जीएसपी का एम क्या है बेसिकली यहाँ पर हम वो समझेंगे। So GSP promotes economic development by eliminating duties on thousands of products, ठीक है, when imported from one of 120 designated beneficiary countries and territories। जैसा कि मैंने बताया कि ये टैरिफ्स को हटाने के लिए बेसिकली इस जीएसपी का पूरा पूरा जो रोल है वो निभाया जाता है, ठीक है।
एक्चुअली एट प्रेजेंट में जो है तेरह कंट्रीज ऐसी हैं जिनको कि यूएस जीएसपी ग्रांट करता है, ठीक है। तेरह ये क्यों हुई, पहले ये पंद्रह थी, क्योंकि इसमें इंडिया और एक और कंट्री हमारी थी टर्की, वो भी आते थे, राइट। बट किसी कारण जो है ये कंट्रीज हट गई। इनके अलावा जो कंट्रीज यहाँ पर दी हुई हैं उनके नाम हैं, आप पढ़ लीजिएगा, इनको नोट डाउन भी कर लीजिएगा। एक्चुअली 2019 में क्या हुआ कि यूएस ने दो कंट्रीज की, इंडिया और टर्की की जो डेजिग्नेशन थी जीएसपी वाली, बेनिफिशियरी जीएसपी बेनिफिशियरी की फ्रॉम डेवलपिंग कंट्रीज, उनको जो है टर्मिनेट कर दिया। क्या कर दिया, उनको टर्मिनेट कर दिया। अब ये टर्मिनेशन क्यों हुआ और इस टर्मिनेशन के बाद now they no longer complied with the statutory eligibility criteria. अब क्या हुआ इसके बाद कि जो ये टर्मिनेशन था जीएसपी का, it follow its failure to provide the US with the assurance that it will provide equitable and reasonable access to its market in numerous sectors. जी हाँ, इंडिया का टर्मिनेशन क्यों हुआ जीएसपी बेनिफिशियरी से, वो इसलिए क्योंकि इंडिया जो है वो फेल कर गया to provide US with assurance that it will provide equitable and reasonable access to the markets in the numerous sectors. ठीक है, जो बहुत सारे सेक्टर्स थे जिसमें कि इंडिया को अश्योरेंस देना था, यूएस को प्रोवाइड करने के लिए एक्सेस देना था, वो इंडिया नहीं कर पाया। इसी तहत जो है इनका ये जो अग्रीमेंट था जीएसपी का वो टर्मिनेट कर दिया गया। 2019 में जो ये जीएसपी बेनिफिट्स हटाया गया था, that was a result of US appraisal that India has failed to provide market access to its dairy and medical device industries. अब जो सेक्टर्स थे उनमें जो दो मेन सेक्टर्स हमारे थे वो था हमारा डेयरी सेक्टर और दूसरा मेडिकल सेक्टर। ओके, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये नाम काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको प्लीज़ नोट डाउन कर लीजिएगा कि कौन से सेक्टर्स ऐसे हैं जो हमारे बहुत इंपॉर्टेंट रोल रखते हैं। अब इन सेक्टर्स में जो था कि the sectors could face the impact of withdrawal of GSP. अब सिंस जब जीएसपी विड्रॉ हो गया तो कुछ ऐसे सेक्टर्स हुए इंपोर्ट एक्सपोर्ट के इंडिया के जिन्होंने काफ़ी लॉस सहा, जिन पर कि एक बुरा इम्पैक्ट पड़ा, वो हमारे सेक्टर्स थे gem, jewellery, leather and processed food. इन दो सेक्टर्स में फेलियर की वजह से इन सेक्टर्स को हमारे मैक्सिमम लॉस हुआ, ठीक है।
But now India side has sought restoration of the GSP. जैसा कि यूएस में कहा, यूएस इंडिया बायलैटरल ट्रेड का जो ये फोरम हुआ है, इसमें भी कहा गया है कि बात चल रही है कि इंडिया को वापस से जीएसटी, जीएसपी बेनिफिट्स दे दिया जाए, ठीक है। तो रिस्टोरेशन की बात चल रही है and this will help industries from both the sides in integrating their supply chain effectively. एक बार वो फिर से नॉर्मल हो जाएगी। Also, the impact on small industries in the country will be significant and such industries would lose their market share in the US without fiscal support to help them maintain their edge. So, ये पूरी कहानी हमारी जो है बेसिकली जीएसपी को लेकर के थी। अच्छा, इससे एक क्वेश्चन बन सकता है जीएसपी, जीएसपी का मेंस पर्सपेक्टिव से, दैट मैं यहाँ पर लिख देती हूँ आपके लिए मेंस का जो क्वेश्चन है, और काफ़ी हद तक उम्मीद है कि वो क्वेश्चन आ भी जाएगा। It could be very simple, what do you understand by GSP, ठीक है। अब ये इम्पैक्ट कब का है ये आपको देखना है कि एक्सप्लेन इट्स इम्पैक्ट मैंने लिखा है यहाँ पर, मीन्स जीएसपी विड्रॉल वाला इम्पैक्ट लिखना है या जीएसपी के वापस रिस्टोरेशन का इम्पैक्ट लिखना है। तो जब यहाँ पर स्टेटेड ना हो तो आप दोनों ही साइड्स अपने आंसर में मेंटेन करेंगे, ठीक है। You can write down this mains answer, okay, in let's say मैं आपको 200 वर्ड्स दे रही हूँ, 200 वर्ड्स में आप इस आंसर को प्लीज़ uh, कोशिश करिएगा अटेम्प्ट करने की। बहुत अच्छा क्वेश्चन है जीएसपी का एंड इकोनॉमिक सेक्शन से अगर देखें तो काफ़ी चांसेस भी है इसके पूछे जाने की, ओके, और आप कमेंट सेक्शन में अपना आंसर हमें भेज सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, हमारा जो नेक्स्ट आर्टिकल है बेसिकली वो है न्यू Crypto Bill पर। क्रिप्टो करेंसी आप सभी को पता है, बहुत सारे लोगों ने हो सकता है इन्वेस्टमेंट भी कर रखी हो क्रिप्टो करेंसी में, तो बताइएगा किसने भी, जिस जिन भी लोगों ने क्रिप्टो करेंसीज में इन्वेस्ट किया है आपको फ़ायदा हो रहा है या नुकसान। मैंने तो अभी तक नहीं किया, बट आपके uh, बताने पर I will think about it and let's see. चलिए आगे चलते हैं, देखते हैं uh, क्या है इस आर्टिकल में खास। तो सबसे पहली चीज़, ये जीएस पेपर थ्री के अंडर आता है हमारा क्रिप्टो करेंसी वाला आर्टिकल, और यूनियन गवर्नमेंट ने बात की है इस आर्टिकल में एक बिल इंट्रोड्यूस करने की जो रेगुलेट करेगा क्रिप्टो करेंसी को, ओके। और जो इसमें सबसे महत्वपूर्ण बात ये हुई है कि जो हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब हैं Modi ji, he has chaired a meeting regarding the management of the cryptocurrency sector. Why he has chaired this meeting? Because he has cited unregulated nature of cryptocurrency market and he called taking he called for taking progressive and forward looking steps. उन्होंने देखा है कि उन्होंने ये ऑब्जर्व किया है एक तरह से कि अनरेगुलेटेड नेचर जो है क्रिप्टो करेंसीज का, उसका मार्केट पे क्या प्रभाव पड़ रहा है, और उसी के रिगार्डिंग प्रोग्रेसिव स्टेप्स लेने की बात कही थी कुछ दिनों पहले।
उसी को लेकर के यूनियन गवर्नमेंट इस पूरे प्रपोजल के साथ आया है, एक नया बिल लेकर के आया है। अब उस बिल का क्या रोल है, तो जो सबसे इंपॉर्टेंट इस बिल का, क्रिप्टो करेंसी बिल का रोल होगा वो ये कि it will ban all the private currencies, तो all the private crypto currencies. तो जिन भी प्राइवेट प्लेयर्स में भाई साहब आप लोगों ने पैसे लगाए हैं, प्लीज अपने पैसे विड्रॉ कर लीजिएगा, पहली चीज तो ये। Along with this, this bill also seeks to create a facilitative framework for creation of the official digital currency. अब एक ऑफिशियल डिजिटल करेंसी को भी इशू करने की बात की गई है। ये इशू कौन कर सकता है? The only organisation that is RBI, ठीक है। अब इन सब के साथ साथ एक हमारे एक्सेप्शन की भी बात हुई इस पूरे बिल के अंदर। एक्सेप्शन ये था कि ये जो हमारे प्राइवेट प्लेयर्स हैं ऑब्वियसली वो इसमें रोल नहीं दे सकते हैं, but what they can do, they can do the promotion and the like promotion of the underlying technology of the crypto currency and its uses, ठीक है। क्या क्या यूज है, कौन सी टेक्नोलॉजी यूज हो रही है, इन सब के बारे में वो प्रमोशन कर सकते हैं। हाँ, वो एक पार्ट नहीं होंगे क्योंकि पार्ट जो है वो सिर्फ आरबीआई का कंट्रोल रहेगा इसके तहत रेगुलेट करने के लिए, ठीक है। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको देख लीजिएगा आप लोग, ओके। और एक पायलट प्रोजेक्ट की भी बात हो रही है लॉन्च किए जाने की, जैसा कि मैंने बताया आपको अभी, पायलट प्रोजेक्ट भी कभी भी लॉन्च हो सकता है, सुनने में आ सकता है कि भाई साहब पायलट प्रोजेक्ट भी आ गया for the regulation of crypto currency, okay. काफ़ी ज़्यादा चर्चे में है क्रिप्टो करेंसी आजकल, तो हम इससे अनुमान लगा सकते हैं कि भाई क्वेश्चन पूछ सकता है, ओके। Prelims में भी पूछ सकता है इसकी प्रोसेसिंग के ऊपर, और मेंस में तो खैर पूछ ही सकता है। अच्छा, एक और चीज़ है इससे रिलेटेड, वो ये है कि एट प्रेजेंट जो है इंडिया में देयर इज नो लॉ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि अभी तक कोई लेजिस्लेचर, कोई लॉ ऐसा नहीं बना जो कि क्रिप्टो करेंसी की रेगुलेशन को कवर करता हो भारत में, ओके। एंड जो क्रिप्टो करेंसीज हैं, बहुत लोग हमारे यहाँ क्रिप्टो करेंसीज ओन भी कर रहे हैं, that is still not illegal. तो अभी तक जो आपने uh, किया हुआ है, अगर आप ओन करते हैं क्रिप्टो करेंसीज तो obviously it is not illegal, but आने वाले टाइम में वो इलीगल हो जाएगा क्योंकि सभी प्राइवेट प्लेयर्स को जो है बैन कर दिया जाएगा। 2020 में क्या हुआ था कि सुप्रीम कोर्ट जो है उसने स्ट्रक डाउन कर दिया था a ban on the trading of crypto currency in India which was imposed by the Reserve Bank of India. So 2020 में भी आरबीआई ने एक बैन लगाया था जिसको कि नलीफाई कर दिया था किसने, हमारी सुप्रीम कोर्ट ने, और इसके बाद ही लोगों ने क्रिप्टो करेंसी में डील करना, क्रिप्टो करेंसी में इन्वेस्ट करना चालू कर दिया था। अच्छा, जो चाइना है, ताज्जुब की बात है यहाँ पर, देखिए वैसे तो चाइना सारी इलीगल चीज़ों में माहिर है, डुप्लीकेट प्रोडक्ट्स कह लीजिए या जो भी चीज़ें कह लीजिए, बट चाइना ने all the crypto currency transactions को इलीगल बताया है and it has effectively imposed a ban on it also, ठीक है। जबकि एल सल्वाडोर जो है उसने बिटकॉइन को लीगल टेंडर करार दिया है, उसने अपने आ, उसमें जो है अपनी गवर्नेंस में बिटकॉइन को as a legal tender, as a money accept कर लिया है, ठीक है। फायदे क्या है क्रिप्टो करेंसी के? तो देखिए सर, क्रिप्टो करेंसी फास्ट है, राइट, चीप ट्रांजैक्शंस हैं, anti inflammatory sorry anti inflationary currency भी कही जाती है, क्योंकि जो uh, इसका प्राइस है वो लगातार uh, बढ़ता जा रहा है, ठीक है। इसमें जो हमेशा एक कांस्टेंट राइज देखा गया है, इस तौर पर इसको इन्वेस्टमेंट डेस्टिनेशन भी कहा जा रहा है। यानी इन्वेस्टमेंट डेस्टिनेशन से हम सिंपल लेमैन में लैंग्वेज में समझ सकते हैं यहाँ पे कि investment destination is the place where you should go and invest without thinking, ठीक है। तो ये सारे इसके बेनिफिट्स हैं और बेनिफिट्स के साथ साथ कंसर्न्स तो हमारे आएंगे ही फ्री में। अच्छा, बेनिफिट्स को लेकर के सबसे इजी तरीका अगर बेनिफिट्स याद करने हैं ना, तो जितनी ये एड्स आती हैं क्रिप्टो करेंसी वाली, आप उसको देख लो और वो जो है कहीं ना कहीं आपके दिमाग में बैठ ही जाएंगी, ठीक है। कंसर्न्स की बात करें तो लोगों का कहना है कि crypto currency is very very misleading it, और बहुत सारी जो एडवर्टीजमेंट्स आती हैं वो कहीं ना कहीं हमारे यूथ को इस तरीके से ल्योर करती है कि भाई तू इसमें इन्वेस्ट कर और तू रातों रात जो है अमीर बन जाएगा। तो ऐसा कुछ नहीं है, ये थोड़ा सा मिसलीडिंग हो जाता है इस वजह से। हाँ, मनी लॉन्ड्रिंग के भी बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं, टेरर फाइनेंसिंग के चांसेस होते हैं और वॉलेटाइल नेचर है इसका, तो जितना फ़ायदा होगा हो सकता है उससे बहुत बड़ा नुकसान भी हो जाए इसके थ्रू आपको। ओके, आगे चलते हैं, देखते हैं नेक्स्ट न्यूज़ है हमारी Chamundi Development प्लान से रिलेटेड। तो देखो ये है हमारा जीएस पेपर वन और टू का टॉपिक। वन का कैसे, वन का हमारे ज्योग्राफी से अगर हम इसको रिलेट करें और आर्ट एंड कल्चर से रिलेट करें तो ये हो जाएगा। और जो इसको लेकर के बातें हो रही हैं, जो मतलब एंग्विश रिप्रेजेंट किया है, जो इशू है, उसको अगर हम देखें तो कहीं ना कहीं ये टू का भी पार्ट किसी ना किसी एरिया में हो जाएगा। अच्छा, देखते हैं कि क्या क्या चीज़ें हैं। आर्ट एंड कल्चर से भी ये इंपॉर्टेंट है तो जीएस पेपर वन में उसमें भी आ जाता है ये। तो बेसिकली हमारे एक कन्नड़ राइटर हैं, बहुत पहुंचे हुए राइटर हैं, एस एल भैरप्पा साहब। ओके, इन्होंने एंग्विश दिखाया, इन्होंने काफ़ी आपत्ति जताई है over the Karnataka government move. Karnataka government move क्या था? तो कर्नाटका गवर्नमेंट का ये मूव था कि इन्होंने, इनका कहना है कि कर्नाटका गवर्नमेंट जो है वो चामुंडी हिल्स को डेवलप करना चाहती है as the pilgrimage spiritual prasad scheme के under, and said that it has environmentally unsustainable. तो बेसिकली जो राइटर साहब हैं उनका ये कहना है कि भाई ये जो पूरा मुद्दा है जो कर्नाटका गवर्नमेंट करने जा रही है वो फ़ायदा कम नुकसान ज़्यादा करेगी, क्योंकि एनवायरनमेंट के नज़रिए से अगर देखें तो ये बिल्कुल ही अनसस्टेनेबल है, बहुत ख़तरनाक है। और इन्होंने एक लेटर भी लिखा है, ओपन लेटर लिखा है मोदी जी को, जिसमें इन्होंने उनसे रिक्वेस्ट की है कि प्लीज़ आप टूरिज़्म मिनिस्ट्री को जो है आप उनसे बात करिए और बोलिए कि true spirit of imaginatively and beautifully conceived concept of Prasad scheme को लेकर के आया जाए। ठीक है, प्रसाद स्कीम अभी हम समझेंगे कि प्रसाद स्कीम क्या थी एंड क्यों लाया जाए, to promote spiritual tourism for a project in Chamundi hills in Mysuru. तो देखिए इसकी लोकेशन भी इम्पॉर्टेंट है हमारे लिए, तो इसकी लोकेशन हमारी माइसूरू है। और जो ये पूरा प्लान है it is based on the modern concept of architecture using concrete and environmentally unsustainable materials. ये पूरा इशू है, ये पूरा जो मुद्दा है वो इसी वजह से है, ठीक है, क्योंकि कंक्रीट और एनवायरमेंटली अनसस्टेनेबल मटेरियल्स का यूज हो रहा है यहाँ पर। और दूसरी चीज़ ये कि इन्होंने ये भी कहा है कि हमें क्या करना चाहिए is to demolish the already existing concrete jungle and restore the natural beauty of the hill and with minimum interference from contractors, जिसमें इन्होंने बात की है कि बहुत सारे पेड़ भी प्लांट होने चाहिए, बहुत सारे पौधे लगाए जाने चाहिए, स्पेशली मंदिर के आसपास बहुत सारी ग्रीनरी रहनी चाहिए। ठीक है, इस आर्टिकल में अगर हम देखें तो डायरेक्ट कुछ भी नहीं इंपॉर्टेंट है, बट इनडायरेक्ट वे में अगर हम बात करें तो प्रसाद स्कीम जो हमारी है ये पूरी की पूरी न्यूज़ में आ जाती है। तो आइए देखते हैं फटाफट प्रसाद स्कीम क्या है। सो, प्रसाद स्कीम पहले प्रसाद थी, एच नहीं था इसके अंदर, और उसका मतलब था जो ये जब ये लॉन्च हुई थी तब, ठीक है। तो national mission on pilgrimage rejuvenation and spiritual augmentation drive मतलब था इसका, फुल फॉर्म इसका था। And it was launched by the Ministry of Tourism in the year 2014 and 15. Objective क्या था इनका, मुद्दा क्या था इनका? इनका ऑब्जेक्टिव था holistic development of identified pilgrimage destinations. ठीक है, इस मुद्दे के साथ ये आए थे, इस ऑब्जेक्टिव के साथ ये आए थे कि हमें ये करना है। और इस स्कीम का नाम प्रसाद से चेंज होकर प्रसाद हो गया, जिसमें स्पिरिचुअल के साथ साथ हेरिटेज भी जुड़ गया। ठीक है, पहले एच नहीं था, एच हो गया। ये कब हुआ था? ये अक्टूबर 2017 में हुआ था। अब दो ऑब्जेक्टिव इनके थे। पहला हमारा नाम से ही क्लियर है, rejuvenation and spiritual augmentation of what, of inter of important national global pilgrimage heritage sites. ठीक है, और जो हमारा दूसरा ऑब्जेक्टिव है वो है follow community based development and create awareness among the local communities. ठीक है, लोकेशन की बात करें तो चामुंडी हिल्स जो हैं वो लोकेटेड हैं तेरह kilometre east of Mysore Karnataka में, और ये नाम जो है ये हमारा आया है चामुंडेश्वरी टेम्पल से। चामुंडी हिल्स का जो नाम है वो चामुंडरी टेम्पल से आया है। तो इसकी लोकेशन एक बार प्लीज आप देख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट हो सकती है। ओके, क्या क्या इंपॉर्टेंट है? लोकेशन, देन प्रसाद स्कीम तो खैर है ही है, स्कीम देख लीजिएगा, ऑब्जेक्टिव देख लीजिएगा। ओके, ये एक मैप है जिसमें कि जब प्रसाद स्कीम में एच नहीं जुड़ा था तो ये कुछ शहर थे, ठीक है, इनको प्रसाद सिटीज के नाम से जाना जाता था। तो एक बार ये भी देख लेना, हो सकता है घुमा फिरा के कहीं पूछ दे, बहुत याद रखने की जरूरत नहीं, बट एक बार मैप देख लोगे आप तो थोड़ा सा दिमाग में रहेगा, ठीक है। हमारी जो नेक्स्ट न्यूज़ है वो है DAC approves A K two zero three deal with Russia के ऊपर, यानी जीएस पेपर थ्री का टॉपिक है हमारा, साइंस एंड टेक का टॉपिक है ये। क्या हुआ है आइए देखते हैं। तो जो डैक है that is defence acquisition council, इसको हम डैक को हम डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल बोलते हैं। ये मेट हुआ था, इनकी एक मीटिंग हुई थी under whom, under the chairmanship of our defence minister Rajnath Singh, ठीक है, कब? ट्यूसडे को। और उस मीटिंग के दौरान एक पेंडिंग डील है हमारी, उसको कंफर्म किया गया है for the manufacturing of 6.71 lakh of AK two zero three assault rifles in India according to a defence source. ये हमें पता चला है, ऐसा लिखा है इस आर्टिकल में। और ये भी बोला गया है कि ये जो है ये एक जॉइंट वेंचर के तहत जो है इंडिया में ये राइफल्स मैन्युफैक्चर होंगी। जॉइंट वेंचर किसका? इंडिया का और रशिया का, और उसका नाम है Indo Russian rifles private limited, I R R P L के नाम से जॉइंट वेंचर खोला जाएगा। कहाँ खोला जा रहा है? कोरवा यूपी में। और क्या मैन्युफैक्चर करेगा? तो राइफल्स करेगा। अच्छा, ये जो हमारा जॉइंट वेंचर है इन, ये दो पार्टीज के बीच में है। ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड जो है O F B Indian side से है, और Rosoboron export and Kalashnikov on the Russian side basically, ठीक है। तो ये हमारे दो पार्टीज हैं जिनके तहत uh, ये जॉइंट वेंचर अपना शेप लेगा। और आप देख सकते हो मैंने आपके लिए ये इमेज लगाई है, बेहद खूबसूरत राइफल दिख रही है ये। This is A K two zero three assault rifle. अगर आप गेम्स खेलते होगे, स्पेशली दी वॉर वाले गेम्स, तो आपको उनका पता चल होगा, ठीक है। और ये ए के हंड्रेड सीरीज राइफल्स का फर्दर डेवलपमेंट कह सकते हैं हम इनको, ठीक है।
अब जो हमारी DAC है, DAC के ऊपर भी देख सकते हैं, हो सकता है घुमा फिरा के कभी क्वेश्चन पूछ दे, स्पेशली Prelims में, क्योंकि ऑर्गेनाइजेशंस के ऊपर क्वेश्चन पूछना Prelims में UPSC की एक आ, आ, कह सकते हैं मनपसंद काम हो चुका है उनका। So DAC is the highest decision making body in the defence ministry for deciding on new policies and capital acquisitions for three services. कौन कौन सी तीन services? Obviously army, navy and air force, ठीक है। और उसके साथ साथ एक इंडियन कोस्ट गार्ड को भी आप इसमें ऐड ऑन कर सकते हैं। जो हमारे मिनिस्टर ऑफ डिफेंस थे चेयरमैन साहब, वो इसके काउंसिल हैं। ये भी बहुत पूछता है कौन है चेयरमैन या प्रेसिडेंट, ओके, तो ये एक बार ध्यान से देख लीजिएगा। And it was formed after the group of meeting recommendations on reforming the national security system in 2001। Post Kargil war जो है DAC का ये कह सकते हैं कि इसको स्थापित किया गया था, इसकी स्टैब्लिशमेंट हुई थी, ठीक है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट न्यूज़ है हमारी Mahavir Chakra फॉर गलवान हीरो। कल भी हमने अपने आर्टिकल में ये गैलेंट्री अवार्ड्स को डिस्कस किया था। Prelims लेवल से फैक्ट के तौर पर ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। गैलेंट्री अवार्ड्स क्यों प्रेजेंट किए जाते हैं? For the bravery and valour का जो प्रदर्शन होता है फोर्सेस में, जो लोगों ने अपनी हिम्मत और बहादुरी दिखाई गई दिखाई होती है, उसको अवार्ड करने के लिए इन अवार्ड्स को दिया जाता है। ये अवार्ड इंडिपेंडेंस के बाद आए थे, तीन थे, परमवीर चक्र, महावीर चक्र और वीर चक्र। अच्छा, आपसे एक क्वेश्चन है यहाँ पर, क्या आप बता सकते हैं कल हमने जिनका नाम यूज़ किया था, ग्रुप अभिनंदन थे, बेसिकली ग्रुप कैप्टन, ठीक है, आपको बताना है कि उन्हें कौन सा चक्र दिया गया। एंड I hope आपने उनकी जो इंस्पायरिंग स्टोरी थी वो तो पढ़ी ही होगी, ओके। और जो तीन अदर गैलेंट्री अवार्ड्स हैं, that is Ashok चक्र, कीर्ति चक्र और शौर्य चक्र, उनको इंट्रोड्यूस किया गया था आगे जाके 1952 में। पहले वो अशोक चक्र क्लास वन, क्लास टू, क्लास थ्री के नाम से जाने जाते थे, बट फिर उनका बाद में अलग अलग उनको नाम दे दिया गया। अच्छा, इस आर्टिकल को आप पढ़ोगे तो जो हाईलाइटेड पार्ट्स आपको दिख रहे हैं ना, ओके, इनमें बताया गया है कि किसको किसको और क्या क्या अवार्ड्स मिले हैं, जिसमें सबसे पहले कर्नल बी संतोष बाबू हैं, ये गलवान के टाइम पे जो अटैक हुआ था ना उसमें थे, और चाइनीज़ द्वारा ये अटैक हुआ था कब, जून 2020 में, और इनको जो है महावीर चक्र दिया गया। महावीर चक्र जो है वो सेकेंड हाईएस्ट गैलेंट्री अवार्ड है। कल हमने जाना था कौन कौन से अवार्ड किस में आते हैं, मैंने इसमें भी वो स्लाइड लगाई है आपके लिए, आप उसको पढ़कर समझ सकते हो अगर आपने कल का आर्टिकल नहीं देखा था तो। फिर हवलदार तेजिंदर सिंह जी हैं जिनको वीर चक्र दिया गया है, ठीक है। उसके बाद चार और लोग थे, नायब सूबेदार जी, नायब सूबेदार नुदुराम, ओके, नुदुराम सोरेन, नायक दीपक सिंह, ये लोग सिक्सटीन बिहार रेजिमेंट से थे। देन हवलदार के पलानी थे 81 फील्ड रेजिमेंट से, और सीपॉय थे गुरजेत सिंह फ्रॉम तीन पंजाब रेजिमेंट से, ओके, इन लोगों को भी वीर चक्र दिया गया है बट पॉस्थ्यूमसली, इनके देहांत के उपरांत, ठीक है। और एक मज़ेदार बात यहाँ पर कोइंसिडेंस ये हुआ है कि इसमें जो है ऑनर दिया गया है सैनिक स्कूल है कोरकुंडा इन आंध्र प्रदेश में, ठीक है। सिक्स फॉर्मर स्टूडेंट्स को जो है वहाँ पर कर्नल बाबू के साथ साथ उन्हें भी प्रदान किया गया है अवार्ड, ओके। तो इस आर्टिकल में यही इतना इम्पोर्टेंट है। एक और नाम है हवलदार पलानी, उनकी स्टोरी दी हुई है, उधर हमने पढ़ा, आप इनकी स्टोरी भी पढ़ सकते हो यहाँ से अगर आप इंस्पिरेशन लेना चाहते हो इनसे तो। यहाँ पर मैंने मेडल्स लगा दिए हैं, कौन कौन सा अवार्ड कैसा होता है। बहुत बड़े अवार्ड हैं देश के वीरता के लिए दिए जाते हैं, परमवीर चक्र, महावीर चक्र, वीर चक्र, अशोक चक्र, कीर्ति चक्र और शौर्य चक्र, ठीक है। आ, हमारी जो नेक्स्ट न्यूज़ है वो है वीपी कॉम्प्लेक्स के ऊपर। वीपी कॉम्प्लेक्स जो है ये इसका काम जो है दिसंबर में शुरू कर दिया जाएगा। ये पूरी न्यूज़ रिलेटेड है हमारे Central Vista Project से। Central Vista Project के बारे में आप लोगों ने सुना होगा, जो लोग दिल्ली में रह रहे हैं आपको तो पता भी होगा कि कितना कंस्ट्रक्शन चल रहा है, क्योंकि रूट्स डाइवर्टेड हुए पड़े हैं अभी काफ़ी जगहों पर, ठीक है। और हो क्या रहा है बेसिकली रेसिडेंस और नया ऑफिस की बात की गई है इस न्यूज़ में वीपी कॉम्प्लेक्स में। सो यूनियन मिनिस्ट्री जो है हमारी of housing and urban affairs, इन्होंने प्रपोज किया है, क्या प्रपोज किया है कि Central Vista रीडेवलपमेंट Project कब किया था, 2019 में, 2019 में। और इस प्रपोजल के तहत उन्होंने बोला कि एक ट्रायंगुलर पार्लियामेंट बनाने का प्रस्ताव पास किया गया है। जो हमारी अभी की पार्लियामेंट है बिल्कुल उसके नेक्स्ट में ही एक ट्रायंगुलर पार्लियामेंट बनाने की बात की गई है। और ये भी कहा गया है कि कॉमन सेंट्रल सेक्रेटेरिएट बनाया जाए और रीवैम्प किया जाए। क्या रीवैम्प करने की बात की गई है, तीन kilometre long Rajpath from Rashtrapati Bhavan to India Gate road को। आप देखोगे जब भी हम इंडिया गेट पे खड़े होते हैं तो वहां से सीधा राष्ट्रपति भवन दिखता है। जी हाँ, जो वो सीधी रोड है ना उसको रिवैम्प करने की बात की गई है। और ये भी कहा गया है कि नॉर्थ और साउथ ब्लॉक को रीपर्पज किया जाए एज म्यूजियम्स, यानी उनको म्यूजियम बना दिया जाएगा जहां आम पब्लिक, आम जनता आ जा सकती है, ठीक है। इस न्यूज़ में और कुछ खास नहीं था। चलिए अब चलते हैं इस न्यूज़ के असल मुद्दे पर, that is what is Central Vista project. और आप देख सकते हैं ये मैंने आपको दे दिया है एक फिगर मैप। बेसिकली यहाँ इंडिया गेट है, ये हमारी वो रोड है कह सकते हैं, ओके। और ये हमारा न्यू पार्लियामेंट बिल्डिंग है, ट्रायंगुलर शेप, जैसा कि मैंने कहा पहली वाली ये गोल है, इसके बगल में ही इसको इसका निर्माण किया जा रहा है, इसको बनाया जा रहा है, ओके। रक्षा भवन यहाँ पर है, ठीक है, so this is Central Vista project and government का क्या पॉइंट है, इसको लाने का क्या मुद्दा था बेसिकली। तो गवर्नमेंट ने ये कहा कि जो पार्लियामेंट की बिल्डिंग है उनकी वो फैसिलिटीज़ और इंफ्रास्ट्रक्चर के हिसाब से इनएडिक्वेट हैं, okay, to meet the current demands, इसलिए हमें नई बिल्डिंग पर बनानी पड़ेगी। और दूसरी बात कहेगी कि जो ऑफिसेज हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के वो इधर उधर बिखरे हुए हैं डिफरेंट डिफरेंट लोकेशंस पर, तो उनको जो है इन बिल्डिंग्स के तहत ये होगा कि वो एक ही इंटर डिपार्टमेंटल कोऑर्डिनेशन में आ सकेंगे और आसपास होंगे तो ज़्यादा प्रॉब्लम भी नहीं होगी, अननेसेसरी ट्रैवलिंग भी नहीं होगी, जिसकी वजह से कंजेशन और पॉल्यूशन भी कम होगा, यानी स्तर गिरेगा। और buildings are old and outlived their structural lives, ये भी कहा कि भाई बिल्डिंग जो है वो पुरानी हो गई थी, अब जर्जर हो रही हैं, इन शॉर्ट दूसरे तरीके से। अच्छा देखो, आप इतना सब कुछ समझे हो तो आप मुझे ये बात बताओ, कमेंट सेक्शन में आप नीचे हमें लिखकर बता सकते हो कि वो कौन-कौन सी बिल्डिंग्स हैं जो कि Central Vista of New Delhi के अंडर आती हैं। ठीक है, कितनी बिल्डिंग्स हैं, कौन सी बिल्डिंग्स हैं, प्लीज़ कोशिश करिएगा, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है, कमेंट सेक्शन में हमें आंसर देने की। नेक्स्ट न्यूज़ हमारी जो है ये है भारत गौरव स्कीम पर। बात की गई है एक नई स्कीम की जिसका नाम है भारत गौरव स्कीम, और ये स्कीम रेलवे टूरिज्म से रिलेटेड है। और अगर बात करें तो टूरिज्म और कल्चर दोनों का ही ये टॉपिक आ जाता है हमारा। किसने अनाउंस किया है? रेलवे ने अनाउंस किया है। किसने? इंडियन रेलवेज ने अनाउंस किया है बेसिकली। और theme based tourist circuit trains की बात की गई है जो कि दौड़ाई जाएंगी on the lines of Ramayana Express. ठीक है, एक जो अहम मुद्दा यहाँ पर आया है वो ये है कि भाई ये जो ट्रेन्स है ना, इसमें प्राइवेट और स्टेट स्टेट ओन्ड ऑपरेटर्स दोनों ही हो सकते हैं। ठीक है, मतलब प्लेयर्स प्राइवेट भी हो सकते हैं और स्टेट ओन्ड ऑपरेटर्स भी हो सकते हैं जो इन ट्रेनों को ऑपरेट करेंगे। अच्छा, जनरली क्या होता है ना कि किसी ट्रेन में दो सेगमेंट होते थे अब तक। पहला सेगमेंट हमारा पैसेंजर का होता था और दूसरा सेगमेंट हमारा गुड्स का होता था। बट अब से जो है यहाँ पर एक और सेगमेंट जुड़ जाएगा जिसको कि टूरिज्म कहेंगे। टूरिज्म सेगमेंट की एड ऑन फैसिलिटी कर दी गई है रेलवेज के अंदर, और 3033 कोचेज या फिर 150 ट्रेन्स अब होंगी, अब दौड़ेंगी टूरिज्म को, टूरिज्म के बेसिस पर इस भारत गौरव स्कीम के अंदर। तो that's all I guess for today guys.
आपने देखा आज Bharat Gaurav स्कीम देखी आपने, Central Vista Project देखा, वीर चक्र गैलेंट्री अवार्ड ये हमने कल से ही कंटिन्यू किया था, A K two zero three assault rifles देखी, इसका एक बार थोड़ा सा वो और देख लेना आप कि क्या चीज़ें हैं, कितना कॉस्ट लगा है, कौन सी टेक्नोलॉजी यूज़ हुई है। Okay, so that's all for today. And एक बार फिर से मैं आपको CDyoutube rituals के बारे में बता दूं कि Prelims, Prelims, मेंस और इंटरव्यू तीनों ही लेवल पर हम आपके लिए प्रोग्राम्स लेकर आ रहे हैं और आशा करती हूँ कि जितना कुछ मैंने आपको समझाया वो आपको अच्छे तरीके से समझ आया होगा। इसके बाद हमारा नेक्स्ट programme आने ही वाला होगा, तो कहीं मत जाइएगा, बने रहिएगा। और जो भी आपकी क्वेरीज हैं, जो भी डाउट्स हैं, अगर आपने कोई आंसर लिखा है, अगर आपको जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं इस लेक्चर में या और भी जो लेक्चर्स हमारे हो रहे हैं, कोशिश करिए ज़्यादा से ज़्यादा आंसर्स देने की, क्योंकि उससे और किसी का नहीं, आपका ही बहुत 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 फ़ायदा होगा। Thank you so much guys for joining us in this lecture and please do not forget to like, subscribe and follow us. Thank you so much.